लोगों ने कि पर्यावरण की जब प्रारंभ की थी, क्योंकि इसके पहले पर्यावरण तो पढ़ते थे, लेकिन एक पर्यावरण अलग से अध्याय के रूप में सम्मिलित किया गया है, जहाँ से चार या पांच नंबर के प्रश्न आपके CTET में आते हैं। लेकिन अगर CTET की बात करें, UPTET की बात करें, तो पूरा पूरा UPTET ही पर्यावरण पे ही आधारित है। और UPTET के साथ Super TET या भादवी कोई परीक्षा देने जाएंगे तो यहाँ से क्वेश्चन जरूर आते हैं। तो कल हम लोगों ने यह देखा था कि किस तरह जैविक और अजैविक एक दूसरे के ऊपर आश्रित हैं। तो उसको वही डायग्राम पुनः बनाएंगे और उसके आगे बढ़ेंगे, क्योंकि वह बहुत बड़ा टॉपिक है अपने आप में। अगर हर टॉपिक को हम लोग तोड़ तोड़ के पढ़ेंगे तो अपने आप में खुद ही बहुत बड़ा टॉपिक है। सबका पढ़ाने का तरीका अलग होता है, मेरा थोड़ा सा अलग है। पर्यावरण फिर पढ़ेंगे हम लोग। तो पर्यावरण के हमने दो घटक पढ़ा था। यहाँ पे लिखा था जैविक, शायद आप लोग को याद होगा, जैविक घटक, और यहाँ था अजैविक।
सर ये जो मैडम पढ़ा रही है पर्यावरण के अंतर्गत साइंस है ना?
जी जी, ये अजैविक घटक, दो घटक थे। फिर जैविक घटक में हमने पढ़ा था नंबर एक में पहले पढ़ लिया था पादप। पादप में सभी पेड़ पौधे, वन वनस्पति सब आ जाएंगे। दूसरा मनई, अच्छा भाई जीव जंतु, जीव जंतु कहिए मनई कहिए, ठीक। अजैविक में आते हैं, अजैविक में पहले आते थे तो मृदा, पहले पे मृदा, मृदा माने मिट्टी, मिट्टी माने स्थल मंडल अभी ले लेंगे इसको, ठीक। अब इसका तात्पर्य स्थल मंडल से ही निकलेगा पूरा। फिर मृदा के बाद दूसरे नंबर पे क्या है आपका,
जलवायु। अच्छा वायु।
जलवायु पढ़ा रहे हैं आप लोग, वायु, ठीक। वायु भी गैसेस, गैसेस का क्या आ जाएगा, ठीक, वायुमंडल पढ़ लेंगे। अभी देखिए इसी को तोड़ के पढ़ेंगे। फिर तीसरे में क्या था,
जल।
फिर यह है अजैविक घटक और यह है आपके जैविक घटक, ठीक। शायद आप लोग को भी दिख रहा होगा जैविक घटक में पादप जीव जंतु। कल हम लोगों ने यह देखा था कि इतना सब बिना इसके जैविक घटक की हम लोग कल्पना नहीं कर सकते, बिना अजैविक घटक के जैविक घटक की कल्पना नहीं की जा सकती। कल हम लोगों ने यह देख लिया था। लेकिन आगे हम लोग भी देखेंगे इस पर भी यह आधारित है, लेकिन अब हमें पढ़ना अलग अलग है। तो अब हम लोगों ने कल ये देखा था कि मनुष्य को जीवित रहने के लिए क्या चाहिए, भोजन चाहिए, भोजन चाहिए। तो भोजन, और ये भी पता होना चाहिए आपको मनुष्य कौन सा आहारी है, सर्वाहारी है। अगर कोई ये कह दे कि नहीं मैं ब्राह्मण हूँ, मैं मांसाहारी नहीं हूँ, तो ये बताओ दही खाते हैं, दही में कितने बैक्टीरिया बैक्टीरिया होते हैं, जीवाणु होते हैं, और वो दही खा जाते हैं, तो कहने मतलब मांस नहीं खाते ये कहिए, लेकिन सर्वाहारी सभी हैं। तो सर्वाहारी में, सर्वाहारी का तात्पर्य है कि वो पादप पे है। पादप भी अपने आप में तो एक तरह से जीव कहलाएगा। भैया आप खाते हैं गाजर, उखाड़े बेचारे खा गए, पालक उसी गर्दन काट दी, उसमें जीव है। अगर आप ये व्याख्या करते हैं जब ये पादप को जैविक घटक में रखते हैं, इसका मतलब उसमें भी जीव है, लेकिन हाँ मांस नहीं है। तो ये पादप हो गया, ये जीव जंतु हो गया, ये इस पर आश्रित है। इनके द्वारा ये हमें क्या देते हैं, माने इन्हीं को क्या करते हैं, भोजन में फिर इनके अंतर संबंधों को क्या कहते हैं, पारिस्थितिकी तंत्र कहते हैं, इकोलॉजी सिस्टम कहते हैं, क्या कहते हैं, कौन किसके जनक है, वो थियरी हम लोग बाद में पढ़ेंगे। अभी केवल पर्यावरण को समझते चलते हैं, बाद में थॉट्स को एक एक पॉइंट को की पॉइंट लिखवाते चलेंगे, नोट्स भी आपको उपलब्ध करा देंगे हम, लेकिन अभी केवल पर्यावरण को हम समझने का प्रयास करते हैं। फिर बार बार अब आते हैं इसी टॉपिक को फिर पढ़ते हैं, अजैविक को ही। अजैविक में अगर हम मृदा को पढ़ेंगे तो मृदा का तात्पर्य हमारा है मिट्टी, और मिट्टी का तात्पर्य है स्थल मंडल से। किससे तात्पर्य हो गया? स्थल मंडल। अगर स्थल मंडल हम लोग पढ़ना चाहें तो इसे कहते हैं लिथोस्फीयर। अब स्थल मंडल किसे कहते हैं? अगर स्थल मंडल की परिकल्पना करना चाहें कि स्थल मंडल किसे कहते हैं, तो भैया पृथ्वी पर वह भूभाग जो जल से उठा हुआ है, ठीक, उसे क्या कहते हैं? स्थल मंडल कहते हैं। स्थल मंडल में द्वीप, महाद्वीप, पर्वत, पठार, ये सभी आ जाते हैं। ठीक, अगर स्थल मंडल अगर एक हेडिंग में बना ले स्थल मंडल की, तो पूरे पृथ्वी पर जो स्थल मंडल है, स्थल मंडल अगर हम लोग एक हेडिंग बना लेते हैं स्थल मंडल की, तो स्थल मंडल है जो कितना उनतीस दशमलव दो प्रतिशत हिस्से पे क्या है, स्थल मंडल है। कितने पे? उनतीस दशमलव दो परसेंट पे क्या है, स्थल मंडल है, जिस पर मानव जीवन निवास करता है, जीव जंतु निवास करते हैं।
जिस पर लोग निवास करते हैं उसको स्थल मंडल सर।
ठीक, अभी बता रही है स्थल मंडल जिसमें मानव जीवन, अभी बताएंगे आगे कई चीजें, आगे चीजें मिलेंगी जिसका अपवाद आपको बताएंगे। स्थल मंडल जिसमें मानव जीवन निवास करता है, माने परपटी का, भूपर्पटी का वह सबसे ऊपर हिस्सा जिस पर मानव जीवन निवास करता है, पशु पक्षी विचरण करते हैं, उसे हम क्या कहते हैं? स्थल मंडल। फिर आपका आएगा दूसरा वायुमंडल। ये वायु, वायु माने गैसों का मिश्रण। यहाँ वायु का मतलब है गैसों का मिश्रण। अभी गैस भी एक टॉपिक है, पूरा गैस को अलग से हम पूरा पढ़ेंगे, लेकिन अभी फिलहाल हम ये पढ़ते हैं वायु का मतलब क्या है, वायुमंडल से। यहाँ पे हम क्या लेंगे, पूरा वायुमंडल से ले लेंगे, ठीक, क्योंकि मुझे देखिए व्याख्या करना है, फैक्ट अब इसके बाद हम लिखेंगे पूरा की पॉइंट अलग से। ये वायु क्या हो जाएगा, हम ले लेते हैं वायुमंडल से। अब वायुमंडल किसे कहते हैं? पृथ्वी के चारों तरफ घिरे हुए वायु के परत को हम क्या कहते हैं, वायुमंडल कहते हैं, एटमॉस्फेयर कहते हैं। ये क्या है? अब एक प्रश्न और बनता है, वायुमंडल पृथ्वी के चारों तरफ कैसे रुका हुआ है? गुरुत्वाकर्षण शक्ति। एक प्रश्न सीधा पूछ लेता है कि पृथ्वी पे जो वायुमंडल है वो कैसे रुका हुआ है, तो ग्रेविटेशनल फोर्स, गुरुत्वाकर्षण शक्ति की वजह से पृथ्वी के चारों तरफ वायुमंडल रुका है। फिर प्रश्न बनेगा कि यदि गुरुत्वाकर्षण शक्ति ना होता तो क्या होता, पृथ्वी पर जीवन क्यों? क्योंकि वायुमंडल रुका ना होता। तो यह है वायुमंडल, ठीक। फिर अगला आता है जल, जल से जलमंडल, हाइड्रोस्फीयर।
पृथ्वी पर जलीय हिस्सा क्या कहलाता है? कौन सा मंडल? जलमंडल कहलाता है। जो जलमंडल है वो पूरे पृथ्वी पर वह है सत्तर दशमलव आठ परसेंट हिस्से पे। इतनी ज्यादा जल की अधिकता होने के कारण पृथ्वी को नीला ग्रह कहते हैं। पृथ्वी पर जीवन है इसलिए इसे अनोखा ग्रह कहते हैं। जल की अधिकता कारण दूर से देखने पे नीला प्रतीत होती है, इसलिए पृथ्वी को हम नीला ग्रह भी कहते हैं। कौन सा ग्रह? नीला ग्रह की संज्ञा भी देते हैं। अब इसी के बाद एक और मंडल आता है, ठीक, कौन सा मंडल आता है? इसी के अतिरिक्त एक और मंडल आएगा जिसको हम क्या कहते हैं? जैवमंडल, बायोस्फीयर। ये जैवमंडल क्या होता है, इसको खूब ध्यान समझ लीजिएगा। देखिए ये हमने बना दिया स्थल मंडल, वायुमंडल और ये हो गया आपका जलमंडल। ठीक, ये हमारा क्या हो गया? स्थल मंडल हो गया आपका, छोटा छोटा लिख दे रहे हैं। ये हो गया स्थल मंडल, लिथोस्फीयर, जलमंडल, हाइड्रोस्फीयर, वायुमंडल, एटमॉस्फेयर। तो हमने देखा जो स्थल मंडल है वो पूरी पृथ्वी कितना हिस्सा है?
उनतीस दशमलव दो।
उनतीस दशमलव दो, लगभग तीस परसेंट। ये जलमंडल सत्तर दशमलव आठ परसेंट और उसके चारों तरफ जो घेरा है वो वायुमंडल है। लेकिन इसमें भी कहीं किसी स्थान पर जीव निवास करते हैं। क्या निवास करते हैं? जीव निवास करते हैं। कौन निवास करता है? जीव जंतु निवास करते हैं। तो जो ये जीव जंतु हैं, जो ये जीव जंतु हैं, इन्हीं को हम क्या कहते हैं? जैवमंडल कहते हैं। अब जैवमंडल कहाँ है? अब देखिए, अब पूरे स्थल मंडल पे क्या जीव निवास करते हैं? अरे हिमालय पर थोड़ी नहीं कोई जीव होगा, खड्ड भी होगा। तो माना कि इतने स्थान पर क्या हुआ, जीव निवास करते हैं। जलमंडल में क्या पूरे जल में जीव निवास करते हैं? फिर वायु में भी, तो माना इतने हिस्से पे क्या है, इसको क्या कहेंगे? जैवमंडल। ये बायोस्फीयर हो गया, जो बीच वाला हिस्सा है ये क्या हो गया? बायोस्फीयर, जैवमंडल हो गया, या जीवमंडल हो गया ये। अब इसको फिर समझ लेते हैं कि स्थल मंडल का जैवमंडल किसे कहते हैं। देखो बात को समझिएगा आराम आराम से, कोई जल्दी नहीं है। स्थल मंडल का जीवमंडल किसे कहते हैं? माने स्थल मंडल का वह हिस्सा जहां पे कोई जीव जंतु निवास करता हो। भैया निवास करने का तात्पर्य क्या, उसको और गहराई समझ लीजिएगा।
स्थल मंडल का वह हिस्सा जहां तक कोई भी जीव जंतु या जीवधारी बिना किसी कृत्रिम साधन या संसाधन के स्वतंत्र रूप से जीवित रह सकने में सक्षम होता है, उसे उस स्थान तक स्थल मंडल का जैव मंडल कहते हैं या जीव मंडल कहते हैं। जैसे अब मूस कहाँ रहता है, जिसे चूहा कहते हैं, रैट कहाँ रहता है? तो बिल में वहां तक जिस गहराई तक वह बिना किसी कृत्रिम साधन संसाधन के स्वतंत्र रूप से जीवित रह सकता है, जिसके लिए अनुकूल रूप से उसके लिए जलवायु मिलती है, अनुकूल रूप से रहने की पूरी व्यवस्था है, प्राकृतिक रूप से वह स्थान स्थल मंडल का जैव मंडल कहलाएगा। अभी तो हम यही जानते थे स्थल के ऊपर निवास करते हैं, स्थल के नीचे भी तो निवास करते हैं। कौन? बिल बनाकर सांप। तो वहां तक जहां तक वो स्वतंत्र रूप से बिना किसी कृत्रिम साधन संसाधन के, अब कहते हैं मनई है, पाताल में रहता है, मास्क लगा के जाता है, ऑक्सीजन लगा जाता है, तो वह नहीं कहलाएगा। माने जहां तक स्वतंत्र रूप से बिना किसी प्राकृतिक साधन संसाधन के जीवित रह सकता है, उस स्थान को हम क्या कहते हैं? उस स्थल मंडल का जैव मंडल कहते हैं। ठीक, समझ में आया? कोई दिक्कत? और आगे आते हैं हम लोग, फिर आते हैं जलमंडल। जलमंडल को क्या संपूर्ण जलमंडल में जीवमंडल है? नहीं। जलमंडल का वह स्थान जहां तक कोई भी जीव जंतु स्वतंत्र रूप से निवास करते हो, स्वतंत्र रूप से निवास करते हो बिना किसी प्राकृतिक, बिना किसी कृत्रिम साधन या संसाधन के बिना, उनके लिए प्रकृति रूप से अनुकूल वातावरण होगा, उस स्थान तक को हम जलमंडल का जैवमंडल कहते हैं, अथवा जहां तक सूर्य किरणें जल में पहुंचती हैं। अब कहेंगे उसके तले में भी रहती है, दो बातें हैं, एक तो जहां तक सूर्य किरणें पहुंचती हैं और जहां तक जीवधारी स्वतंत्र रूप से निवास कर सकते हैं, तो वह जलमंडल का जैवमंडल हो गया। फिर और आगे बढ़ते हैं, फिर जब आगे बढ़ेंगे फिर हमें मिलेगा वायुमंडल का भी जैवमंडल। तो वायुमंडल का जैवमंडल क्या होगा भैया? वायुमंडल का भी तो जैवमंडल होगा। कहां तक होगा?
जहाँ तक जीव जंतु।
जहां तक स्वतंत्र रूप से बिना किसी साधन और संसाधन के कोई भी जंतु ऊपर तक निवास उड़ सकता। अब हम तो जहाज में उड़ते हैं, मनुष्य तो यान में बैठ के अंतरिक्ष तक चला जाता है, तो वहां पे तो ऑक्सीजन लगा के जाते हैं। माने ऐसा स्थान जहां तक कोई चिड़ई, कौआ, गौरैया, चील, बाज, जिस ऊंचाई तक वह अधिकतम ऊंचाई जहां पे वो स्वतंत्र रूप से प्राकृतिक रूप से स्वयं अपने आप को जीवित रह सकता है, वह स्थान वायुमंडल का जीवमंडल या जैवमंडल कहलाता है। समझ समझे आप लोग? नहीं समझ में आया?
समझे।
क्या समझे बताएं? समझे तो क्या समझे?
किसी मंडल का वह अधिकतम
रूप से निवास करते हैं।
जहां स्वतंत्र रूप से प्रकृति रूप से निवास करे, बिना किसी प्राकृतिक, बिना कृत्रिम साधन संसाधन के बिना। अब मास्क लगा उड़ना नहीं, स्वतंत्र रूप से, तो उसका क्या कहलाएगा? तो यह जो बीच का हिस्सा है वह क्या कहलाएगा? जैवमंडल। माने इसे हम क्या कर सकते हैं? अब जैवमंडल की संज्ञा दे सकते हैं। तो जैवमंडल कहाँ है? इस तीनों मंडलों में। लेकिन इनको भी जीवित रहने के लिए, इस मंडल को सुचारू रूप से चलाने के लिए क्या जरूरी है आपका? कल जो हमने पढ़ा था सूर्य का, अब सूर्य का प्रकाश, क्योंकि इसीलिए पूछता है पृथ्वी पे सबसे बड़ा जो ऊर्जा का स्रोत है वो क्या है? सूर्य का प्रकाश है। क्या है? सूर्य का। ठीक, अभी अलग अलग तोड़ तोड़ कर और पढ़ेंगे, अभी तो एक बार एक बार परिचय कर रहे हैं, आज भर और परिचय करेंगे, कल से हर टॉपिक को उठा उठा के अलग अलग से पढ़ना प्रारंभ करेंगे। आज और परिचय कर लेते हैं। फिर आते हैं, हम आते हैं पादप और जीव जंतु के पास। जब पादप और जीव जंतु के पास आते हैं तो पता चला यह भी जिस तरह इन लोग का जैवमंडल है, अब इसी जैवमंडल को पढ़ेंगे, क्योंकि जो यह जैविक घटक है वो कहाँ निवास करता है? इसी जैवमंडल में निवास करता है। कौन से जैवमंडल में? इन सभी अजैविक या अजैविक घटकों के साथ मिलकर, इन अजैविक घटकों में रही, इन्हीं के सहारे कौन पनपता है? जैविक घटक। और जैविक घटक कहां मिलेंगे? केवल केवल जैवमंडल पे, हर जगह नहीं मिलेंगे। कहां मिलेंगे? जैवमंडल पर ही मिलेंगे। अब जैवमंडल पे भी कितने, अभी देखिए पूरी पर्यावरण हम लोग इसे खत्म कर देंगे इसी टॉपिक पे। अब देखेंगे जैवमंडल कहां कहां रहते हैं, क्यों रहते हैं, उन्हें किस प्रकार की हानि होती है, हानि कौन पहुंचाता है। पहले पादप पढ़ेंगे, फिर इसका पूरा तंत्र पढ़ेंगे, फिर जीव जंतु पढ़ेंगे, जीव जंतु के लिए फिर पढ़ेंगे राष्ट्रीय उद्यान, राष्ट्रीय पार्क और जैवमंडल रक्षित क्षेत्र पढ़ेंगे। ठीक, फिर उसके बाद पढ़ेंगे कहां कहां बनाए गए अभ्यारण्य, किस किस तरह के अभ्यारण्य बनाए गए। फिर आएंगे मृदा के बाद पढ़ेंगे, फिर स्थल मंडल को पूरा तोड़कर पढ़ेंगे, स्थल मंडल में कहाँ पर्वत है, कहाँ पठार है, किसे साइलेंट वैली कहते हैं, किसे किस नाम से जानते हैं। फिर वायु पढ़ेंगे, वायु में सभी गैसों का मिश्रण पढ़ेंगे, फिर जल पढ़ेंगे, फिर तीनों का प्रदूषण पढ़ेंगे, इस प्रदूषण से इनको क्या दिक्कत है, इनको क्या दिक्कत है। फिर सूर्य का प्रकाश, सूर्य का प्रकाश यहां तक कैसे पहुंचता है, इसका क्या स्रोत है, फिर सूर्य के प्रकाश से भी क्या प्रदूषण होता है, फिर प्रदूषण क्या है, फिर मानव आएगा, फिर इनके बीच क्या आएगा, मानव का जन्म होगा। जब मानव का जन्म होगा फिर इन सभी को एक साथ पढ़ेंगे, मानव इसको कैसे प्रभावित करता है, ये मानव कैसे प्रभावित करते हैं, इस पूरे तंत्र को पुनः हम लोग पढ़ेंगे। माने देखिए पर्यावरण वास्तव में अपने आप में खुद एक सब्जेक्ट है, लेकिन आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से जो महत्वपूर्ण हो, क्योंकि मेरे चार पन्ने के नोट से पिछले बार पी सी एस में उन्नीस प्रश्न आए थे और हम टिक करके आपको दिखा दें उन्नीस प्रश्न, और जितने भी आज तक UPTET और Super TET के UPTET के एग्जाम हुए हैं, उस चार पन्ने के नोट से हर बार हर बार पंद्रह से ज्यादा प्रश्न पूछे गए। आज ही मेरे पास नोट्स है, आप लोग उठा के देख लीजिएगा, हर बार पंद्रह से ज्यादा प्रश्न पूछे गए हैं।
ठीक, वो टाइप हो रहा है इस समय, क्योंकि अभी क्या कर टाइप करा उसमें कुछ और चीज जोड़वा रहा हूं, इसलिए वो शायद एक दो दिन में टाइप हो। देखिए मैटर सब इकट्ठा करके रखे हैं और चीजें जोड़ दे रहे हैं, बेशक नोट्स बड़ा हो जाए, ताकि अगर आप पर्यावरण मेरे साथ पढ़ ले तो अन्य किसी भी परीक्षा के लिए आपको समस्या ना होने पाए। इसलिए एक बार पूरा लेक्चर आप सुन लीजिए, फिर बाई टॉपिक पूरा एकदम इसे डिफाइन करेंगे अलग अलग। फ्लोरा क्या होता है, ये क्या होता है, वो नाइट्रोजन क्या कम, नाइट्रोजन कम होता है तो क्या, इन सभी को हम अलग अलग पढ़ेंगे। तो अब आते हैं इन सभी को स्थल मंडल में, स्थल मंडल, जलमंडल, वायुमंडल, ऊर्जा का प्रमुख स्रोत सूर्य का प्रकाश। फिर ये भोजन कैसे देते हैं, कल हमने पढ़ा था, और उसमें भी इनकी अधिकता कमी ज्यादा होगी तो क्या होगा। फिर पिरामिड बनाते हैं, फिर ये होगा तालाब का पिरामिड कैसा होता है, उल्टा बनता है, ये भी पूछा है UPTET का प्रश्न। जंगल का पिरामिड शीर्ष पर कौन होता है, सबको अलग अलग करके पढ़ेंगे ताकि आप कभी भी अगर आपके सामने परीक्षा में प्रश्न आ जाए तो आपको कैसे उसे सॉल्व करना है ये भी आप जान लीजिए। तो ये पर्यावरण वास्तव में कितना रट्टा मारेंगे, रट्टा मारना ज्यादा, समझना आपके लिए ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो अब हम आते हैं, अगर इन पादप की बात करें, अगर केवल एक टॉपिक हम उठाते हैं पादप, तो पादप को हम प्राथमिक उपभोक्ता कहते हैं। जैवमंडल में अगर हम आएंगे पढ़ेंगे तो पहले क्या मिलेगा हमें, पादप। ठीक, तो पादप को हम क्या कहते हैं, प्राथमिक प्राथमिक उपभोक्ता क्यों कहते हैं, कोई बताएगा? बताइए आप, इसे हम प्राथमिक उपभोक्ता ही क्यों कहते हैं?
सर जो जीव जंतु होते हैं उसी के आश्रित।
जो जीव जंतु होते हैं वो कहां आश्रित होते हैं? पादप पे होते हैं। और इसे प्राथमिक क्यों कहते हैं? ये अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। ये अपना भोजन, क्या इनका कोई भोजन बना के देता है? आपको कोई भोजन बना के देता है? आज जो कि बकरा खाता हो वो, जो गधा वधा खा जाते थे पहले के जमाने में, वो गधा गधई जो मिलता था खा जाते थे, भेड़ और सियार कुत्ता सब खा जाते थे। लेकिन वो किसी का बना हुआ भोजन, भैया वो तो चर रहा है, खरगोश खा जाते थे, स्वाति जी खरगोश खा जाते थे, ठीक। लेकिन वो वास्तव में किसी का, हम अनाज खा रहे तो किसी का भोजन है, हम अपना भोजन नहीं बना रहे, वो बना है, उसी को हम क्या कर रहे हैं, उपभोग कर रहे हैं। लेकिन पेड़ पौधे अपना भोजन स्वयं तैयार करते हैं। कैसे? प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा। अब प्रकाश संश्लेषण क्या है, कल हमने इसको डिफाइन किया था, वो अच्छे से समझाया था, शायद आपको याद होगा। तो अब इसको अगर हम पादप को पढ़ना शुरू करें तो पादप और जीव जंतु एक साथ पढ़ लेते हैं। इस डायग्राम को पूरा मिटा दें, यह डायग्राम अपने दिमाग में सेट कर लीजिए, क्योंकि इसी पूरा पर्यावरण हमारा चलेगा। आगे बढ़े, अब यही डायग्राम पे पूरा चलेगा, बार बार एक बार पढ़ेंगे फिर आएंगे, क्योंकि एक बार थोड़ा गहराई में जाएंगे, अगली बार और गहराई में जाएंगे, इसी तरह हम लोग पढ़ेंगे। अब अगर हम पादप और जीव जंतु को एक साथ अगर आप जैविक घटन को समझने का प्रयास करें तो सबसे पहले हमें मिलता है पादप। अगर हम इस तरह से अगर हम ये बना देते हैं, अगर पारिस्थितिकी तंत्र का पिरामिड भी अभी आगे हम लोग पढ़ेंगे, खाद्य जाल, खाद्य श्रृंखला, वो सभी अभी आगे हम लोग पढ़ेंगे, ठीक। तो ये बना दिया हम लोगों ने। सबसे नीचे हमने क्या रख दिया यहाँ पे, पादप।
अब इसको भी और डीप में पढ़ेंगे, चिंता ना करिए, घबराइएगा मत। ये पादप है, इन्हें हम क्या कहते हैं? प्राथमिक उपभोक्ता कहते हैं। यहां डायरेक्ट लिख देते हैं प्राथमिक उपभोक्ता, सॉरी उत्पादक होते हैं, पहले तो उत्पादक होते हैं, सॉरी सॉरी कब से गलत बोल गए क्या हम, उत्पादक, उत्पादक है, सॉरी कब से हम गलत बता रहे थे। ये उत्पादक है। उत्पादक का मतलब ये स्वयं से उत्पाद करते हैं और इनको जो सबसे पहले खाते हैं उन्हें प्राथमिक उपभोक्ता कहते हैं। हम कब से गलत बता रहे थे। पेड़ पौधे जो हैं वास्तव में, देखिए क्योंकि किताब से तो पढ़ाते नहीं, जो दिमाग में चढ़ गया वही बता देते हैं। ये उत्पादक होते हैं। दूसरा क्या होता है, ये प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं। हम्म प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं। लिख लेते हैं फिर हम बता रहे हैं। प्राथमिक उपभोक्ता। अब ये होते हैं द्वितीयक उप, फिर इन्हें सर्वाहारी कह देते हैं। अभी सर्वाहारी है, तृतीयक उपभोक्ता मान लेते हैं। चलिए, अब ये उत्पादक होते हैं। उत्पादक अपना भोजन कैसे बनाते हैं? सूर्य के उपस्थिति में। सूर्य की उपस्थिति में क्या करते हैं? ये अपना भोजन बनाते हैं। कैसे बनाते हैं? प्रकाश संश्लेषण। प्रकाश संश्लेषण क्रिया द्वारा अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, इसे उत्पादक कहते हैं, प्रोड्यूसर। इसके पहले हम काफी गलत बता गए। देखिए, जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं उसे उत्पादक कहते हैं। प्राथमिक उपभोक्ता जो उस पर आश्रित होते हैं। कब से हम यही पढ़ा रहे थे, देखिए हम गलत पढ़ा गए, चलिए कोई बात नहीं। तो ये हो गया उत्पादक। उत्पादक में क्या होता है? सभी पेड़ पौधे पादप आते हैं, माने जो अपना भोजन स्वयं बनाए। अपना भोजन स्वयं कैसे बनाते हैं? हाँ लीजिए, घासों से जो भी है ये है, ये हो गया क्या? ये
ये क्या है?
ये उत्पादक है, ठीक, माने पादप पेड़ पौधे बनाइएगा मत, खाली समझते चलिएगा। ये अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, इन्हें क्या कहते हैं हम? उत्पादक। उत्पादक में सभी पेड़ पौधे, वनस्पतियां सभी आ जाते हैं। अब जब ये वनस्पतियां हो गई, वनस्पतियां के लिए क्या क्या चाहिए? सूर्य का, और क्या चाहिए?
मृदा, जल, वायु।
मतलब अजैविक, अजैविक घटक से ही ये अपना भोजन बनाते हैं। अगर अजैविक घटक नहीं है तो यह नहीं होंगे पृथ्वी पर। इनको क्या चाहिए? पहले तो मृदा चाहिए, भूमि चाहिए, स्थलमंडल चाहिए, फिर सूर्य का प्रकाश, सूर्य का प्रकाश तो चाहिए, वायु, जल। फिर इन स्थल मंडल से खनिज लवण चाहिए, और वायुमंडल से गैस में क्या चाहिए? कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक, तभी जाके अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। किसके लिए बनाते हैं? प्राथमिक उपभोक्ता के लिए बनाते हैं। किसके लिए? प्राथमिक उपभोक्ता के लिए। अब कोई गाजर तैयार हुआ तो उसको कौन खाएगा? खरगोश। और तो मनइयो खा जाते हैं, गाजर खाते हैं ना। अब चुकंदर हुआ तो किसके लिए हुआ? कौन खा गया? घास, टिड्डा, गैया, बकरी, बकरा, बरधा, जिसे बैल कहते हैं, हाँ, मनई भी खा जा रहे हैं। माने कहने का मेरा तात्पर्य, मेरा सेंस यही था, उन्हें हम प्राथमिक उपभोक्ता भी किसे कहेंगे, इसकी भी एक शर्त है, जो केवल और केवल इनको खाएं, जो केवल और केवल किसको खाएं? उत्पादक पे जो आश्रित हो उन्हें हम प्राथमिक उपभोक्ता कहेंगे, जिन्हें आप शाकाहारी कहते हैं। कौन सा हारी कहते हैं? अभी इसको भी तोड़ के पढ़ेंगे, अभी केवल समझ लीजिए इसको भी इंट्रोडक्शन ही करा रहे हैं, अभी इसमें भी कई प्रकार हैं, अभी इसका अपघटन भी कराएंगे, अभी देखिएगा अभी और डिकम्पोज। फिर ये उत्पादक हो गया जो स्वयं से अपना भोजन बना के तैयार किए हैं। अब आएगा प्राथमिक उपभोक्ता जो इन पे, जैसे टिड्डा, खरगोश, खरगोश क्या खाता है? माने जितने भी शाकाहारी जंतु का नाम आप जानते हैं, जितने भी जीव का नाम आप जानते हैं, वे सभी प्राथमिक उपभोक्ता के अंतर्गत आते हैं। लेकिन अब यह नहीं कह सकते स्वाति कि हम ब्राह्मण हैं तो हम क्या है, प्राथमिक उपभोक्ता हुए। क्यों नहीं कहते? तो उसकी शर्त है। अब तो कहेंगे हम तो शाकाहारी है, लेकिन मनुष्य क्या है? सर्वाहारी। लेकिन आप शाकाहारी हैं, इसलिए आप अपने आप को आत्मसंतुष्टि के लिए प्राथमिक उपभोक्ता की श्रेणी में आप अपने आप को मान सकते हैं। ठीक है, हो सकता है कुछ लोग को बुरा भी लगे, कुछ लोग इसका अपवाद भी समझे, लेकिन कारण क्या है, मनुष्य सर्वाहारी की श्रेणी में गिनती की जाती है। ठीक है कि नहीं वो नहीं पता, लेकिन उसको सर्वाहारी में, तो इसके दांत की बनावट, आंत की बनावट अभी आगे हम लोग पढ़ेंगे, जिसके आधार पर यह कहा जा सकता है मनुष्य क्या है, सर्वाहारी प्राणी है। अब प्राथमिक उपभोक्ता के बाद द्वितीयक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता क्या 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 है, जो प्राथमिक उपभोक्ता पे इनको क्या करते हैं, अब ये खा जाते हैं। ठीक, ये इनको खा जाते हैं। फिर अब इनको कौन खाते हैं? जैसे शेर, भेड़िया, सियार, तो ये क्या हो गए अब? ये मांसाहारी हो गए, जो इनको केवल खाते हैं।
समझ में आ रहा है? शेर किसको खाता? अभी देखेंगे किसी जंगल के पिरामिड बनाएंगे तो कौन शीर्ष पे होगा, तालाब का पिरामिड बनाएंगे अभी देखेंगे, वो तो पिरामिड नहीं पढ़ा रहे, केवल हम ये जैवमंडल का संपर्क बता रहे कि जीवमंडल पे जो जीव का ये पिरामिड है ये किस तरह से बना हुआ है। तो क्या दिखा हमें? ये उपभोक्ता, द्वितीय उपभोक्ता में समझ में आ गया मांसाहारी। जितने भी मांसाहारी का नाम आप जानते हैं, जो केवल मांसाहारी, कुकुर मत कह दीजिएगा, कुत्ता नहीं, हाँ, क्योंकि वो रोटियों खाता है, हाँ ठीक।
शेर है।
अब हम पूछे सांप कौन से में आता है तब?
सांप भी तो मांसाहारी है।
नहीं,
सर्वाहारी है सर, द्वितीय उपभोक्ता में है।
हाँ, दूध नहीं पीता वो।
आपको नहीं
हाँ, कुछ लोग बताते पीता लेकिन हम नहीं बता सकते उसे वो, हाँ वो मांसाहारी में आता है। हाँ।
वो शंकर भगवान को भी तो चढ़ाया जाता था।
चलिए अब आते हैं तृतीय उपभोक्ता। तो तृतीय उपभोक्ता का तात्पर्य क्या है, वह इस पे क्या होता है?
सर्वाहारी।
सर्वाहारी, मतलब ये इसको भी खाता है और इसको भी खाता है और इसको भी खाता है, ये तीनों को खाता है, इसे कहते हैं सर्वाहारी।
सर्वाहारी। सर्वा।
हम कहेंगे कि मने शेर खा जाता है, मने भेड़िया खा जाता है, खा जाता है, मिल जाए तो छोड़ेगा, सांपों खा जाते हैं कहीं कहीं, तो ये द्वितीय उपभोक्ता भी खाता है। अब प्राथमिक उपभोक्ता को भी खाता है, प्राथमिक उपभोक्ता भी खाता है ना प्रांजल? अरे प्राथमिक बकरी, बकरा,
भेड़ बकरी हुआ कुत्ता हुआ।
खरगोशों खा जाते हैं, सुना जैसा कि हमने। फिर आते हैं ये उत्पादक, इसको भी खाता है, तो ये क्या हो गया, शीर्ष पे हो गया। ये तीनों पे राज करता है, माने जो मिल जाएगा सब खा जाएगा। कुत्ता इसको इसको खाता, बीमार होता है इसको भी खाता है। अब कौआ खाता, लेकिन उसे एक बात और कहेंगे, कौआ को सफा, सफाई कर्मी कहेंगे प्रकृति का
सर्वाहारी। हाँ, वो सफाई कर दो।
ना, कर लेता सफाई ना। हाँ, अब तो हमने ये चक्र पढ़ लिया, लेकिन यह तो क्या था, जैविक संगठन का एक चक्र था। यह अजैविक पर कैसे आश्रित है, अब इसको भी तो पढ़ना है। ये अजैविक पर भी आश्रित है, कैसे आश्रित है उसको भी हम लोग देख लेते हैं। अब देखिए, खूब ध्यान समझिएगा, ये सभी की एक लिमिटेड आयु है, उसके बाद ये सब क्या होते हैं, डिकम्पोज हो जाते हैं। डिकम्पोज होंगे तो क्या क्या होगा। अब जब ये पादप थे, एक बात और जानिएगा, जो ऊर्जा का संचरण होता है वह एक पीढ़ी से दूसरे पे जाने पे दस परसेंट पहुंचता है। कितना? दस परसेंट। दस परसेंट अभी बताएंगे किसका नियम है, क्यों ऐसा होता है। अगर ये सौ कैलोरी मिला, यहां मिलेगा दस, उसका भी दसवां हिस्सा यहाँ एक, यहाँ जीरो दशमलव एक, यहाँ जीरो जीरो दशमलव जीरो जीरो एक, ठीक। जो जो ऊपर की तरफ जाते थे तो क्या होती है, ऊर्जा ह्रास होता जाता है। इसलिए अगर कोई व्यक्ति, जैसे आप देखेंगे शेर, शिकार कर लिया, देखिए ऊपर आया, शिकार कर लिया, शिकार करने के बाद सो जाता है, कुछ देर खाना पच जाता है। एक तो गैया बेचारी, तो गैया जानते हैं, गाय, वो बेचारी खा लेती है ढेर सारा, पहले पांच किलो, उसके बाद मंजन करती है,
खाबुल कहते हैं।
हाँ जुगाली करती है पचाने के लिए। मतलब शाकाहारी को जो भी होते हैं वो खाना खाने में पचाना पड़ता है, और जो मांसाहारी तो खा के बैठ जाते हैं। और भोजन क्या होता है? अब उनकी आंत की लंबाई क्या होती है शाकाहारी की? ज्यादा, और मांसाहारी आंत की लंबाई, क्योंकि भोजन पचाना पड़ता है। अभी आगे हम लोग पढ़ेंगे क्यों ऐसा होता है। इसीलिए मैंने कहा ना कि मनुष्य क्या है? सर्वाहारी है। ठीक। अभी आ, साग सब्जी खा लीजिए, देखिए बदहजमी हो जाता है, पाल्टी उल्टी में जाइए देखिए, खा लीजिए खूब ढेर सारा दबा के ना। चलिए अब लेकिन इनको डिकम्पोज होता है। अब जैसे अगर कोई वृक्ष तैयार हुआ तो जमीन से क्या क्या लेंगे? खनिज, लवण, जल, ये सब भी तो लेते हैं। मतलब यह पूरा तंत्र बनने में जो सबसे बड़ी भूमिका है वो किसकी है?
पादप
अजैविक घटक।
अजैविक।
हाँ, लेकिन अब इसको समझेंगे ये अलग अलग भी होता है।
सबसे बड़ी।
जैसे मनुष्य को भोजन, कल आप लोगों ने पढ़ा होगा भोजन, पोषण और स्वास्थ्य, तो मनुष्य के विकास के लिए क्या, जैसे होता है आहार, पूर्ण आहार, एक संपूर्ण आहार। ये पूर्ण आहार संपूर्ण आहार में कोई अंतर होता है क्या है बताइए?
जैसे सर संपूर्ण आहार होता है जिसमें संतुलित
सब चीज का उसमें सब आ जाएगा।
बराबर मात्रा में।
हाँ, और
और पूर्ण आहार पूर्ण आहार वही होता है जो मतलब शरीर को।
पूर्ण आहार संपूर्ण आहार में कोई अंतर है कि नहीं है?
भाई
क्या है बताएं?
संपूर्ण का मतलब है सब बराबर बराबर मात्रा में। पूर्ण का मतलब जैसे एक दो चीज पूरा।
पूर्ण का मतलब अगर कहीं शादी विवाह में पहुंच गए, स्टॉल लगा है, तब तक खाओ जब तक यहां से यहां से आवाज नहीं, यहां से आवाज नहीं के बाहर आ जाएगा, मतलब भरपेट खाओ। और संतुलित का मतलब आपके शरीर की जितनी चीज की जरूरत है उसके अनुपात में अगर आप खाते हैं उसे क्या कहते हैं? कितना आपको विटामिन चाहिए, कितना प्रोटीन, कितना कार्बोहाइड्रेट, उस पैमाने में अगर आप भोजन करते हैं तो क्या हो जाएगा? संतुलित आहार। जैसे आप प्राथमिक विद्यालय के अगर अध्यापक या अध्यापिका होंगे, प्राथमिक या जूनियर के, तो आपको मिड डे मील का जो भोजन बनता है वो पूर्ण आहार पर नहीं, संतुलित आहार पे बनता है। कितना प्रोटीन देना है, कितना कार्बोहाइड्रेट देना है, कितना विटामिन देना है। तो उसी तरह जिस प्रकार मनुष्य के अपने विकास के लिए अलग अलग मिनरल्स की जरूरत पड़ती है, विटामिन, केवल ऑक्सीजन और पानी भोजन मिल जाए तो हो जाएगा स्वस्थ, खनिज लवण इन सबकी भी हमें जरूरत पड़ती है। उसी तरह पेड़ पौधों को भी, क्या हम लोग को लगता है कि क्या इन्हें वायुमंडल से केवल आ, गैस ऑक्सीजन मिल जाए और सूर्य का प्रकाश, पानी दे दो, तैयार हो जाएंगे?
नहीं,
और क्या देना पड़ता है? उर्वरक।
खाद भी देना पड़ता है जिसको वो भोजन के रूप में कन्वर्ट करते हैं। लेकिन होता क्या है, इसको देखिए, ये एक चक्र चलता है पूरे प्रकृति में, किसका? जैविक और अजैविक संगठनों का। वही हमें व्याख्या करना था। वो क्या चक्र है देख लीजिएगा। देखिए जैसे अगर कोई पेड़ है, किसी चीज का पेड़ मान लीजिए, बताइए स्वाति जी, किसी चीज का पेड़, नारियल का पेड़ था, खूब बड़ा सा, हमको बनाने तो नहीं आता, खूब बड़ा सा था, बन गया नारियल का पेड़ न, कटहल जिसका भी मान लीजिए कोई पेड़ था, ये कुछ दिन बाद खुद से सूख के गिर जाए, चाहे मनुष्य अपने उपभोग के लिए इसको काट के गिरा दे।
नारियल। कटहल।
अगर पेड़ गिर गया तो कुछ दिन के बाद, एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, पांच साल, दस, बीस, पच्चीस, पचास, सौ साल बाद क्या जैसे गिरा पेड़ रहेगा वैसे आपको दिखेगा? क्या होगा?
सूख जाएगा।
कहेंगे सड़ना शुरू हो जाएगा। उसको पेड़ जब तक हरा तो ठीक है, और जिससे जिस दिन गिरा बेचारा, अच्छा पेड़ सही नहीं बना, चलिए ये पेड़ थी, हाँ हाँ पता नहीं, चलिए गिरा हुआ पेड़ है ये, ठीक है, पेड़ गिर गया, जमीन पे पेड़ गिर गया। अब पेड़ गिरने के बाद ये धीरे धीरे क्या होगा, डिकम्पोज होना शुरू होगा। कुछ दिन के बाद, एक साल, दो साल, तीन, चार साल, पांच साल, दस साल बाद इसमें डिकम्पोज होने के बाद पूरी तरह से खत्म हो जाएगा। खत्म होने के बाद मृदा में मिल जाएगा, नाइट्रोजन पुनः नाइट्रोजन में, अभ्रक अभ्रक में, सब अपने अपने जितने भी कंपोजिशन सब क्या होंगे, टूट जाएंगे, टूट के पुनः मिट्टी में मिल जाएंगे। फिर क्या अगला पेड़ इनसे लेगा, फिर वो आगे बढ़ेगा, फिर समझ रहे हैं ना? नहीं समझ में आया, लाइट कट गई। अब पेड़ गिरेगा तो इसमें जिसे हम बैक्टीरिया कहते हैं उसको डिकम्पोज हो जाएगा, सारे मिनरल टूट के अलग हो जाएंगे, ठीक, टूट गए। चलिए और आगे बढ़ते हैं। अगर पेड़ ना गिरता, मान लीजिए आपने धनिया बो दिया, धनिया जानते हैं ना, हाँ, अब उसको बकरी खा गई, बकरी जानती है ना, बकरी खा गई। अगर बकरी मर गई, ये देखिए बात में, अगर बकरी मर गई तो क्या करेंगे, उसको आप खा जाएंगे, वो डिकम्पोज हो जाएगा, जिसको कहते हैं सड़ जाना, ठीक, उसमें दुर्गंध आना शुरू होता है। वो जैसे वो डेथ हुई उसकी तुरंत बॉडी डिकम्पोज होगी। तो वो जितना भी धनिया उनिया खा के जितना शरीर बनाया था या बनाई थी अपना, या बकरा या बकरी हो, उसकी बॉडी क्या होगी, डिकम्पोज होने के बाद पुनः कहाँ, देखिए ये गिरा तो भी नीचे आया मृदा में, इसकी भी बॉडी डिकम्पोज कहाँ आएगी, और टूटने के बाद क्या होगा, जो जितना इससे पाया था वो सब अपने अपने टूट के जो वायुमंडल से वायुमंडल में चले आएंगे, जो मृदा से लिए थे फिर मृदा में, फिर वो क्या होगा, फिर प्रकृति फिर नीचे धनिया के पास आएगा, धनिया लहसुन जो भी हो, फिर पादप सारे फिर आएगा यहाँ, फिर हम बकरा खाया, फिर मरा, फिर आया, तो प्रक्रम यहाँ तक चला। लेकिन अगर उसी बकरे को फिर कौन खा जाता, शेर खा जाता, तो जो शेर खाएगा बकरे को तो पूरा ऊर्जा थोड़ी पाएगा, बकरे को पचाएगा, बकरा भी कुछ पचाया है तो उसका दस परसेंट ऊर्जा इसको, केवल दस परसेंट ऊर्जा इसको मिलेगा। अब ये भी बकरा भी, ये शेर भी मर गया, उसकी बॉडी क्या होगी? फिर वो टूटेगी, यहां से आएगी, यहां फिर टूटेगी, टूटने के बाद क्या होगा? सभी मिनरल्स अलग अलग हो जाएंगे। समझ में आ रहा है मेरी बात ना? अब लेकिन मनई शेर को खा गया, अब तो प्रतिबंधित हो गया। पहले राजा महाराजा शेर शिकार करते थे, पता नहीं खाते भी रहे होंगे, नहीं कहा जा सकता इस पे। लेकिन यह भी मान लीजिए मनुष्य ने किसी भी द्वितीय उपभोक्ता को खाया, ठीक, तो उसकी बॉडी क्या होगी? मनुष्य मर गया, दफना दिया, जला दिया, तो दोनों बॉडी क्या होगी? डिकम्पोज। कुत्ता मर गया मान लीजिए, कुत्ता कुत्ता मर गया, अब कुत्ता क्या करेंगे? मर जाएगा तो वो भी डिकम्पोज होगी, उसकी बॉडी विघटित होगी। तो जो विघटित होगी पहले सड़ेगी फूलेगी, उसके बाद क्या होगा? सारे कंपोजिशन अलग अलग, फिर टूट जाएंगे सब, फिर नीचे। तो ये पूरा प्रक्रम डिकम्पोज जो करते हैं वो भी मर जाते हैं, ऐसा तो नहीं वो जिंदा रहते हैं। अब जहां कुत्ता मर गया, कुत्ता गायब, तो वहां देखें तो सारे कीटाणु गायब हो जाते हैं, वो रहते वहीं, वो भी गायब। तो यह प्रक्रम लगातार चलता रहता है। तो ये जैविक घटक है, ये किसके सहारे हैं? अजैविक। और ये जैविक जब खत्म होते हैं तो फिर किसमें बदल जाते हैं? अजैविक में। तो यह एक दूसरे से क्या है? जुड़े हुए, इनका अंतर संबंध है। संबंध देख रहे हैं, बिना उसके वो नहीं, बिना इसके ये भी तो उनसे ले रहे हैं, लेकिन फिर उनको वापस कर दे रहे हैं, घर ले जा रहे हैं अपने, न चाहते हुए भी वापस करना होगा। ऐसा थोड़ी है कि पचास रुपए किसी के लिए बेईमानी कर ले, ये मरिएगा कभी तो मरेगा, जब मरेगा उसकी बॉडी डिकम्पोज होगी। ऐसा तो नहीं कि सौ कैलोरी ऊर्जा ले लिए पहलवान बन गए, कहेंगे हम तो सबसे ज्यादा कैलोरी ऊर्जा लिए हैं, लेकिन उसकी बॉडी भी डिकम्पोज होगी, फिर वापस आ जाएगा। तो यह प्रक्रम लगातार चलता रहता है। और इसी प्रक्रम को उठा के कल से हम लोग अलग अलग अध्याय के रूप में इसे पढ़ेंगे और सभी पॉइंट को एक एक तरह से नोट्स की तरह लिखते चलेंगे और खूब बढ़िया से समझते चलेंगे। ठीक, पूरा की पॉइंट को समझ में आ रहा है। अब इसी में क्या है, मनुष्य हस्तक्षेप करना शुरू करेगा। क्या इन सभी में मनुष्य अपना क्या करेगा? हस्तक्षेप करना शुरू करेगा। जब हस्तक्षेप शुरू करेगा तो वायुमंडल में प्रदू, मतलब प्रदूषण होगा। प्रदूषण क्या होगा? जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, मृदा प्रदूषण। अब सौर किरण से भी कहेंगे कौन सा प्रदूषण होगा भैया? वायु प्रदूषण के अंतर्गत वो भी आ जाएगा। तो तीन प्रकार के प्रदूषण होंगे। प्रदूषण में भी प्रदूषक होंगे और एक प्रदूषण होगा। प्रदूषण कैसे होगा, कौन कौन सी गैस जिम्मेदार होंगी, प्रदूषण कैसे होता है, फिर वो प्रदूषण का जो प्रभाव होता है वह इनको कैसे प्रभावित करेगा, और इनको, इनका मतलब था जैविक घटक, उनका मतलब था अजैविक घटक। प्रदूषण दोनों को प्रभावित करता है। ऐसा नहीं है कि अब जल में प्रदूषण कर देंगे तो क्या होगा, जल के अंदर कोई जीव ही नहीं रह जाए।
मतलब मनुष्य, अब कहने का मतलब इसको पढ़ने के बाद, ये तो अभी पर्यावरण की जो रूपरेखा पढ़ रहे थे, अब जो अपवाद या जो विषय सामने आएगा वह क्या आएगा? मनुष्य का आएगा। और उसी मनुष्य के बारे में हम लोग क्या करना है, अब अध्ययन करना है। ठीक, तो अब इस टॉपिक को ही खत्म करते हैं, कल हम लोग फिर इसके आगे पढ़ने का प्रयास करेंगे। ठीक, तो अब एक प्रश्न आप लोग को, पारिस्थितिकी तंत्र के जनक कौन है, ये आप लोग बताइए, कमेंट बॉक्स में बताने का प्रयास करिएगा, क्योंकि मैंने ये रूपरेखा आपको बता दिया है और इसके बाद इसको हम लोग लिखने का भी प्रयास करेंगे, क्रम से भाई लिखेंगे भी कल, और हम आपको नोट्स भी उपलब्ध करा देंगे। नोट्स उपलब्ध कराने में मुझे एक से दो दिन का समय लगेगा। नोट्स हम आपको देने के बाद ये नोट्स टाइप हो रही है, क्योंकि नया नोट्स को अपडेट करा रहे हैं हम, इसीलिए थोड़ा समय लग सकता है, और जैसे ही अपडेट हो जाएगा हम आपको देना प्रारंभ कर देंगे। ठीक है, कोई समस्या किसी को? कोई समस्या नहीं ना? चलिए, आपको कोई समस्या हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, हम बताने का पूरा प्रयास करेंगे। हाँ, एक जगह गलती हो गई थी, और गलती थी वही प्राथमिक उपभोक्ता हम कह रहे हैं, जहाँ मुझे उत्पादन कहना चाहिए था प्रारंभ में, वहाँ प्राथमिक उपभोक्ता शब्द का प्रयोग कर दिया था, तो उसके लिए हम क्षमा चाहते हैं। इस वीडियो को आप शेयर कर दीजिएगा, हमारे ऑनलाइन क्लासेस उपलब्ध है, और यदि आप नोट्स और डेली क्वेश्चन चाहते हैं तो मेरे Facebook page E learning with Durgesh तथा टेलीग्राम पे E-Learning with Durgesh या दुर्गेश सर सर्च करके जोड़ सकते हैं। अगर ऑनलाइन क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं तो six three zero six three double four three six seven पर आप मैसेज करके ज्वाइन कर सकते हैं। फिर भी इसी के साथ आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोग इतना देर से देखते रहें, आप पढ़ते रहें, और जाके जो भी समस्या होंगी हम आपके साथ हैं। ये सिक्स।